Welcome to my new blog. कैसे हैं आप सब फ्रेंड? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, ज़बरदस्त होंगे। तो गुड मॉर्निंग, सुबह हो गई है और सुबह ये नवरात्रा का ही ब्लॉग है और थोड़ा लेट से जा रहा है क्योंकि इस बार मेरी तबीयत इतनी, मुझे भी इतना वीकनेस वगैरह लग रहा था, बस थोड़ा सा भी मैं बेड पे लेटती थी, कब मेरी आँख लग जाती थी बस पता नहीं, बस काम करने का एक होड़ था, बस पूजा करना है, ये करना है और जल्दी जल्दी वो सब करने के बाद मैं कब सो जाती थी ये मुझे खुद ही पता नहीं चलता था। आज तक मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ था फ्रेंड। तो सुबह उठने के बाद मैं बाल वगैरह बाँध ली हूँ और अब भगवान जी के पास थोड़ा माथा टेक लूँगी। और आजकल मैं सुबह में ही नहा लेती हूँ फ्रेश होने के बाद। तो यहाँ पे ये रात की बची हुई सब्ज़ी है क्योंकि मैं, मुझे पता नहीं मैं कब सो जा रही हूँ, मुझे खुद ही पता नहीं चल रहा है। बस यहाँ पे मैं खाना बना के रख देती हूँ और मैं तो नमक वगैरह नहीं खा रही हूँ, बस मीठा भोजन ही कर रही हूँ। तो सो जाती हूँ, कब की पता ही नहीं चलता है। तो ये रात में बच्चे लोग खाना वगैरह खाएँ, वहीं पे स्लेब पे ही छोड़ दिए हैं। तो यहाँ पे मैं प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म जो साफ़ कर लूँगी और सुबह मैं नहा लेती हूँ तो बच्चे लोग भी पूजा वगैरह कर लेते हैं, मंदिर वगैरह मैं साफ़ कर देती हूँ तो। तो यहाँ पे झाड़ू वगैरह लगा लूँगी और बेडशीट, हमारे यहाँ थोड़ा ठंडा पड़ने लगा है फ्रेंड, तो यहाँ बेडशीट वगैरह ओढ़ना ही पड़ रहा है। और अभी रोज़ नए नए पार्सल वगैरह आते हैं, बच्चे लोग कुछ मंगाते हैं तो थोड़ा बहुत कचरा वगैरह निकल ही जाता है। और बच्चे लोग देखिए, छोटा बड़ा वाला बेटा मेरा यहाँ बैठा था। और इस बार तो फ्रेंड मैं नवरात्रा में कभी पानी तक भी नहीं पीती थी, सिर्फ पाठ करने के बाद ही मैं पानी चाय कुछ भी लेती थी। मगर इस बार मेरे साथ ऐसा हो रहा है ना, मैं सुबह बिना पानी नहीं पिए मेरे को लगता है ऐसे मेरे को एनर्जी ही नहीं आता है। यहाँ पे मैं सब्ज़ी वगैरह कट कर लूँगी और इतनी सब्ज़ी महँगी हो गई है कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। तो यहाँ पे मैं आज बना रही हूँ आलू बोधी, बिल्कुल सिंपल सा। तो बस इसे कट करके ढक दूँगी और मिर्ची, मैं मिर्ची कट के ही डालूँगी और कोई भी एक्स्ट्रा मसाला नहीं यूज करती फ्रेंड, बस जो मैं नमक, हल्दी, धनिया पाउडर, बस इतना ही मसाला मैं यूज करती हूँ नवरात्रा में। सूखी मिर्च वगैरह हमारे यहाँ नहीं यूज करते हैं और ना ही मिर्ची पाउडर। तो यहाँ पे हमारी, हमारा आटा भी लग गया है और यहाँ सब्ज़ी फ्राई कर लूँगी। और ऐसा है ना फ्रेंड, मैं इतने दिन जो नहीं ब्लॉग बनाई हूँ ना, मुझे ब्लॉग बनाना ही लगता है मैं भूल गई हूँ जैसे। और इधर सब्ज़ी बना ली हूँ तो अब मैं आ गई हूँ गैलरी में, थोड़ा सोच रही पोछा मार देती हूँ। इस पर मैं पानी मारी थी, पानी मार के सुबह धो दी थी, मगर ये सूखा नहीं था। मैं सोची थोड़ा सा पोछा लगा लेती हूँ, नहीं तो कोई फिसल के ना गिर जाए। तब तक हमारी सब्ज़ी भी बन गई है।
और सब्ज़ी बनाओ, फिर रोटी बनाओ। और आज मैं सोची तवा पे ही रोटी को फुला लेती हूँ, मगर ये रोटी फूली ही नहीं। इसको भी, ये भी मेरी इज़्ज़त का कचरा कर दिया। ये अगर फूल जाता तो वीडियो अच्छा सा बन जाता। तो यहाँ पे मैं नहा ली हूँ और अब मैं पूजा पूरा अच्छे से करूँगी। तो मैं नवरात्रा में जब भी पाठ करती हूँ तो मैं साड़ी वगैरह वेयर करती हूँ पूरे अच्छे से, तभी पाठ करती हूँ। तो यहाँ पे मैं पाठ वगैरह करने बैठ गई हूँ और इसी तरह मैं करते आई हूँ फ्रेंड तो वैसे ही मैं करती हूँ। तो लगभग मैं आठ आठ नौ साल हो गए हैं मेरा ये इस तरह पूजा करते हुए। पहले तो मैं रात को एक टाइम नमक वगैरह खाती थी तो काफ़ी एनर्जी मिलता था तो मेरे को इतना वीकनेस वगैरह फील नहीं होता था। और अभी तो नमक जो नहीं खा रही हूँ, पता नहीं इसकी वजह से क्या। तो मैं बस यही खाऊँगी, गुड़, मूंगफली और चाय, बस एक ही बार मैं सब कुछ ले लूँगी फ्रेंड। और खाना वाना खाने के बाद मैं चल पड़ी हूँ मार्केट, क्योंकि बच्चों का कपड़ा वगैरह लेना है और यहाँ पे सब्ज़ी वगैरह भी लाना था। तो हो गई है सब्ज़ी वगैरह की शॉपिंग।
तो दोस्तों, पूजा वगैरह करके चली गई थी मार्केट और बच्चों का कपड़ा लेके आ गई। बहुत थक गई हूँ। अब फिर दिया बत्ती।
तो फ्रेंड, फिर मैं मार्केट से आई, थोड़ा देर रेस्ट की, चली गई फिर दूध लाने। दूध लेके आते ही फ्रेंड फिर दिया बत्ती का टाइम हो जा रहा है। मतलब एकदम इतना बिजी शेड्यूल अभी मेरा चल रहा था नवरात्रा में। तो अब दिया बत्ती करने में घर में भी आरती वगैरह माँ को दिखाऊँगी, दुर्गा माता को, उसके बाद चल चलूँगी। हमारे पास में जो मंदिर है और फील्ड है, फील्ड में यहाँ पे दो दो मंदिर है, फिर वहाँ पे हम जाएँगे। इस बार ब्लॉग उतने अच्छे से सूट भी नहीं हुआ। तो यहाँ पे मैं देखिए थाल में दीपक निकाल ली हूँ मंदिर जाने के लिए। और ये नौ दिन बहुत अच्छा लग रहा था, मुझे बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत एनर्जी था मेरे में, वैसे एनर्जी भी था, मगर वो एक था ना कि मैं सुस्त हो जाती थी, मोबाइल वगैरह मैं चला ही नहीं पा रही थी। बिल्कुल मोबाइल को मैं ने कोई कुछ भी नहीं कर पा रही थी मोबाइल में, मैं बस वीडियो लगाती थी और सो जाती थी। तो हम हम और ऊपर वाली भाभी चल पड़े हैं मंदिर, दिया बत्ती करेंगे। तो हमारे यहाँ बहुत सारे लोग दिया बत्ती करने जाते हैं इन इन नौ दिनों में, नवरात्रि के नौ दिनों में कि हम जैसे फ़र्स्ट नौ, फ़र्स्ट दिन से नौवां दिन तक बहुत लोग जाते हैं, बहुत लोग षष्ठी, सप्तमी, अष्टमी, नौवीं तक जाते हैं। हम भी नौवीं तक जाते हैं फ्रेंड, दसवीं को हमारे यहाँ नॉनवेज वगैरह बन जाता है तो फिर हम नहीं जाते। यहाँ पे हाँ दिया बत्ती हो गया है और देखिए काफ़ी सारा दीपक था। तो हम लोग घर के लिए चलते हैं और बाल वगैरह झाड़ नहीं रही हूँ ना मतलब झाड़ रही हूँ मतलब सिंदूर वगैरह लगाते लगाते काफ़ी ये हो कड़ा सा हो गया है। और आज कंघी वगैरह भी शाम में नहीं की हूँ क्योंकि मार्केट वगैरह गई थी, उसी तरह मैं ये आई हूँ और दूध लेके फिर उसी तरह चली आई मंदिर। तो यहाँ पे जो अभी आई हूँ फ्रेंड, इसे साड़ी को मैं रख दूँगी क्योंकि इसे, इन सब साड़ी को मैं आराम से यूज़ जितनी भी अभी कपड़े यूज़ करूँगी उसके बाद मैं इन सबों को वॉश करूँगी क्योंकि अभी ये वाला काम नहीं कर सकती हूँ, छत पे डालो, लाओ, फिर अरेंज करो। तो आज का ब्लॉग यहीं पे एंड करते हैं। I hope लोग को छोटा सा ब्लॉग अच्छा लगा तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।